प्रदेश सहित करगौन जिले में मांसून ने दस्तक देदी हैं लेकिन तेज और लगातार वारिशना होने से लोग मायूस है अब लोगों को तेज वारिश होने का बेसब्दी से इंतजार है ताकि सूखे पड़े जल स्त्रोथ पानी से सरोबर हो जाए जानकारी के मुताबिक खरगौन में रुक रुक कर वारिश हो रही है कभी तो कुछ समय वारिश होने के बाग धूप निकलाती है किसे लोग ओमस औ और गर्मी से परिशान हो जाते हैं ऐसी इस्तिती बुद्बार को बनी उस देर वारिश होने के बाद मौसम साफ हो गया बताया जाता है कि जिले में एक जून से अब तक करीब देड़ इंच बारिश हुई है सबसे अधिक बारिश खरगौन में हुई है जबकि आसपास के खरगौन चेत्रों में कम बारिश हुए, बही मालसून को देखते हुए क्रिशी विभाग के उपसंचाल से निया किसानों को खेती खरगौन काहनि के लिए उन्होंने कहा है कि जिले में चार इंच बारिश होने के बाद ही खेतों में खरीव की बोबनी करें कम बारिस में खेतों को बोबनी ना करें और जब खेतों में पर्यात नमी आ जाए उसके बाद ही बोबनी करें इसे बीच के खराब होने की संभाबना कम रहती है झाल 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 सन दोहजार दोसे संचालित श्री हनुमन्त छाया ज्वेलर्स असली सोना कुशल कारीगरी, हस्मुक स्वाकत, सोने चांदी के आबुशनों के निर्माता, हार एबम चूडी, वेंदी, कर्धन, पायलों की हजारो बैराइटियां, एबम चांदी की मूर्तियां और बर्तन, राशी रतनों के विक्रेता, एक बार हमारे शोरूम में अवश्य हमारा पता है, मैडिकल कॉलेज के आगे दिली रोड सागर, SCJ ब्रांच 2 सराफा बाजार सागर